subscribe to QCL channel and hit the bell icon also please QCL को subscribe करें और bell icon को भी press कर लें उस पर एक bell icon बन के आता है जब आप सब्सक्राइब करते हैं और most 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 important current affair है प्लीस आप लोग पूरा सुने लास्ट में बहुत सारी full पूरा रिव्यू भी दिया है मैंने एक इंपॉरे सेशन के बाद तो पूरे सेशन को ध्यान से सुनें वाच करते करते लाइक जरूर करें और लाइक करने के बाद शेयर ठीक है और अच्छे से कॉमेंट जरूर भेजें मुझे बताएं कि कैसा लगा आपको और आज का जो यह वीडियो है यह हर वीडियो मोस्ट इंपॉर्टन अब लेकर यह बहुत बहुत इंपॉर्टन है ध्यान से सुनिएगा ठीक है अब स्टार्ट करते हैं फ्रेंट साज 22 नवंबर है आज का करन्ट है फिर स्टार्ट करते हैं चलिए यह है 22 नवंबर का पहला कोशन हाली में अभी वर्ल्ड टेलिविजन दे कब मनाये गया है तो 21 नवंबर को अच्छा यह मनाये क्यों जाता है तो पत्रकारों लेखकों और ब्लॉगरों को इकठा होकर ब्लॉगर्स पत्रकार लेखक और ब्लॉगर्स कठा होकर टीवी के प्रोथसाहन और इसके सही यह उचित प्रयोग के बारे में करते हैं और इसके बारे में चर्चा करते हैं तो इसलिए मनाय जाता है 21 नूंपर को व्रल्ड-Tv VO टीवी से यहां टैलिवीजन कह रही हूं टीवी वह वाला नहीं वर्ड टैलिवीजन डे किस नॉम्बर को अच्छा एक और इंपोर्टन डे मनाया गया है कौन सा कौन सा मनाया गया है वह लास्ट में बताऊंगी मैं आपको ठीक है चलिए नेक्स कुर्शन लेते हैं हाली में प्रधान मंतरी के रूप में किसको नुक किया गया है तो अभी प्रधान मंतरी चैनित हो गए है श्री लंगा के ने प्रधान मंतरी महिंद्रा राजपक्षे श्री लंगा के पहले प्रधान मंतरी कौन थे रनिल विकरम संगे और अभी कौन बन गए महिंद्रा ये श्रीलंका के पहले भी प्रधानमंत्री रहे हैं, ईजिकी बताया था अब गोटव्य पक्षे और महिंद्रा राजपक्षे दोनों का नाम याद रखिए स्रीलंका के हिवाले से स्री लंका की commercial capital कूलंबो स्री लंका की administrative capital that is श्री चैवर्धने पूरम कोटे स्री लंका के और अपने देश भारत के बीच में जो dividing line है वो कौन सी है पाक जलनमरू या पाक अधिकरित भी कहते हैं उसको पाक स्ट्रेट पाक की खाड़ी ठीक है यह कहते हैं PL के पाक ओके नेक्स कोशन है नेक्स कोशन गया है नेक्स कोशन है हाली में अभी विम्स्टेक की पहली रक्ष तटीय रक्षा बैठक का आयोजन कहां हुआ है नेक्स कोशन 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 आपक आपक अधिकर नेक्स कोशन कोशन के तब अधिकर में पहली विम्स्टेक की पहली तटीय रक्षा बैठक का आयोजन कहां हुआ है तटीय रक्षा की पहली बैठक का आयोजन तो कहां हो रहा है नए दिल्ली में कहां नए तो यह जो है अब यहां पर वे उफ बेंगाल इनिशेटिव फार मल्टी सेक्टोरियल टेक्निकल एंड एक्नोमिक कोरपरेशन विम्स्टेक यह है विम्स्टेक की फुल फॉर्म इसकी क्या बैठक अभी कहा अज़त हुई है पहली 30 रेक्षा बैठक कहा अज़त है नई दिली में अब नई दिली में हुई है नई दिली के चीफ निस्टर अर्वेंद केज्रिवाल अरित बेजल कौन है इसके ल्यूटिन अगवर्नर ठीक है याद रखीगा चली नेक्स कोशन देखें स्रीलंका की करेंसी नहीं बताई मैं आपको स्री लंकन रूपी ठीक है महिंदर राच पक्षे गोटा राजपक्षे इन सब के बारे में बता दिया लेकिन करेंसी कैंश स्री लंकन रूपिया यानि स्री लंकन रूपी नेक्स कुशन लेते हैं पर द्रिष्टी डालने के लिए ये कारिकरम जो है लॉंच किया जा रहा है जम्मू एंड कश्मीर की तरफ से जो अब क्या है यूनियन टेरिटरी है पैक्ट टू विलेज ओके तो यूटी है दो यूटी बन गए ना इसका जम्मू एंड लदाख पताया था आपको जम्मू म करते हैं थोड़ा सा देखें इसको हाली में अभी परियाटन विकास के छेत्र में अपने देश भारत ने किस किस देश के साथ समझाता किया है परियाटन बढ़ावा और विकास के छेत्र में परियाटन बढ़ावा विकास के यानि विकास ही कह लिए बढ़ावा क्या हूं म परियाटन के छेत्र में या परियाटन विकास के छेत्र में अपने देश भारत ने किस देश के साथ समझता किया तो इस फिनलेंड क्या है फिनलेंड हेलेंस की इसकी कैपिटल है क्या है हेलेंस की फिनलेंड की और यूरो है करिंसी क्या है यूरो करिंसी प्रेसिडेंट का ना के लिए समझौता ओके चलिए नेक्स कुशन ले लेते हैं यह देखिए पेटा ने अभी person of the year किसको न्यूत किया है पेटा ने पेटा काना आपने सुनाओगा यह एक ईजिंसी इमान लेजे तरह से संस्था है एक संस्था है पेटा बहुत बड़ी संस्था है जो एनिमल फेवर्स के लिए यानि जानवरों की हित में कारे करती है जानवरों की हित के लिए कारे करती है पेटा ठीक है इसने अभी परसन आफ दी इयर किसको न्यूक्त किया है तो अभी पेटा ने न्यूक्त किया है परसन आफ दी इयर के रूप में विराट कोहली को किसको वि कोल रही हूं पे ता तो पेटा की फूल फॉर्म च्या है पेटा की फूल फॉर्म है लेकि disrupt यह एक eks treatment ये देखकि इसको सुनिए एक क्लिप enough-economygle इतना याद रखिए ठीक है Ethics Treatment of Animal P.E.T.A है यह ऐसे क्या है P.E.T.A Ethics Treatment of Animal तो इतना याद रखेंगे ना तो आपका पुरा हो जाएगा Ethics Treatment of Animal यह पेटा और यह जानवरों की हित्मे कारे करने वाली एक संस्था है ठीक है और इसने भी विराट कोली को अपना Person of the Year न्यूक कर लिया है इसने पेटा की ओर से लेकिन इससे पहले इन्होंने अनुश्का शर्मा को किया था इनसे पहले Person of the Year विराट कोली बने इनसे पहले किसको किया था अनुश्का शर्मा को किया था ठीक है याद रखेंगा ओके अच्छे से समझ में आगई बात तो अनुश्का शर्मा पहले थी और आप किसको न्यूक किया Person of the Year विराट कोली को ठीक चलिए नेक्स कोशन देगे अभी हाली में ब्राजीलियन ग्रांड प्रिक्स ओहो ग्रांड प्री वाला कोशन है ब्राजीलियन ग्रांड प्रिक्स वाला कोशन है ब्राजीलियन ग्रांड प्रिक्स किसने जीत लिया है तो यह जीत लिया है मैक्स वेक्स्ट अप्पन ने किसने मैक्स वेक्स्ट अप्पन अब मैक्स वेक्स्ट अप्पन ने जीत लिया है Brazilian Grand Prix ठीक है? ये इस साल का 18 Grand Prix है क्या है? कौन सा Grand Prix है? 18 Grand Prix और 17 के 17 Grand Prix मैंने आपको बताए है इससे पहले क्या? 17 के 17, 17 आउट ओफ 17 मैं बता चुकी हूँ और आज मैंने आपको 18 बताया है 18 नमबर का बताया है इस साल का ये 18, 2019 का 18 Grand Prix है कौन सा? Brazilian Grand Prix तो Brazilian Grand Prix किसने जीत लिया है? किसने जीता है Brazilian Grand Prix? तो Max Vexed Happen अब मैंने एक बात और गई थी जितने भी Grand Prix में जो भी drivers होते हैं ये जैसे Max Vexed Happen है ना? Lewis Hamilton है कोई भी है जितने भी होते हैं जितने नाम मैंने आपको बताएं हैं, ठीक है ना? Charles Lickler है बहुत है, ठीक तो मुझे ये बताईए कि मैंने आपसे एक बात हमेशा कही है कि इनकी Companies के नाम याद रखने हैं जितने भी ये Drivers हैं इनकी Companies के नाम आपको जरूर याद रखने हैं तो मैंने इनका बारे में आपको कई बार बताया है, ठीक है Max Vax Step 5 का भी मैं पहले भी बता चुकिया उन 17 Grand Prix में हैं ऐसे Grand Prix जो पहले इनों ने जीते हैं Max Vax Step 5 ने, तो वो और जो आपको 17 में से जितने भी याद है वो और याज 18 में हो गया, 18 के 18 में से जितने भी याद हैं, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, अब ड्राइवर कंपनी ड्राइवर की कंपनी याद रखनी चाहिए तो ये Max Vax Step 5 किस कंपनी के हैं Max Vax Step 5 है, Red Bull के मैंने पहले भी बताई, यसी लिखा था कौन कौन से जीते हैं, उतको रिवाइस कीज़े ठीक है, मेरे पिछले वीडियो से और 17 के 17 मैंने बताई हैं जितने याद हैं, आज अठार्मा बताई है जितने भी याद हैं, बेफिकर हुए, मैं यहाँ पर हूँ आप लोगों के लिए, उतने आप कॉमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपको दुबारा बताऊंगी बकाईदा एक वीडियो बना दूँगी आपके लिए परिशान मत हुए, लेकिन जितने याद है तो कॉमेंट बॉक्स में लिखिए तो यह अठार्मा ब्राजीलियन ग्राइड प्रेक्स चीता है किसने मैक्स वैक्स टेप पनने और यह रैड बुल के ड्राइवर है चलिए एक कोशन एक सुनी लिजे एक कोशन और बता देती हूँ आपको कि नहीं कोशन नहीं, डाउट क्लेर कर देती हूँ आपको कुशन तो भी लोगी, डाउट क्लेर यह है कि देखे यह जो इनका नाम है इनका नाम है जो मैंना भी फिनलेंड की बात की है है ना हेलेंस की कैपिटल है और यूरो करेंसी है तो मैंने का प्रेसिडेंट तो एक बार सुन लीजे मुझसे कुशन का यह है लेखे, कमेंट बोक्स में ग्रें फरेसिडेंट का आ अंसर लेखे सुन लिजे कफ़ई है धजिसके साथ भारतने परियाटन समझवता की आ तो एक नाम साओली Νैनिश्टो साओली निस्टो दक्षिण बैशिया शिकर सम्विलन का आयोजन कहा हुआ है टकशिन एशिया साथ एशिय शिखर समन्मिलन का आयोजन कहा हुआ है तो यह हुआ है नय दिल्ली में हमारी केंद्रिये वस्तर मंत्री है तरह रख्ये कौन है इसमिती इरानी है कपड़ा उद्योग मंत्री केंद्री कपड़ा उद्योग मंत्री है वसर उद्योग मंत्री है कौन इसमिती इरानी इन्हों ने इसका उद्भाटन किया है इसमिती इरानी जी ने और ये नई दिल्ली में हो रहा है दक्षिन एशिया शिखर सम्मेगन का आईजन ठीक है याद रखना है आपको चलिए नेक्स कुशन देते हैं अब जल्दी से कुशन देखिए हाली में अभी किस राजे ने अपने 34 शहरों को वर्ल्ड क्लास डेवलप करने की घोशना कर दिया है हाली में किस राजे ने अपने 34 शहरों को वैश्विक इस्तर पर विक्सित करने की घोशना कर दिया है हाल ही में किस राज्जे ने अपने 34 शहरों को वैष्विक इस्थर पर यानि वुर्ड क्लास तेवलप सिटी, विखेष सितर पर विकूष्थ न कर दिया किये तो यह किये मद्प्रदेश ने किसने की है मद्य प्रदेश ने अब देखिए मद्य प्रदेश मद्य प्रदेश की कैपिटल एजी भोपाल मद्य प्रदेश की 28 प्रतिशत आबदी यह नि पॉपुलेशन आबदी जो है 28% आबदी जिसको कहते हैं अब क्या कहते हैं इसको अबदी कहते हैं पीरेड को और आबादी है यह पॉपुलेशन 28 परसंट 28 परसंट जो पॉपुलेशन है जो आबादी है ठीक है वो रहती है इन 34 सिटीज में और इन सारी सिटीज को 34 सिटीज जो है MP की MP ने वर्ल्ड लैबल पर यानि जो कंट्रीज जितने हैं के सिटीज है वो बनाने की बात कर दी है और आइनude मनाने कि बात कर दी है घोशना कर दी है जो वैश्विक इस तरपर विक्सित वीशुपु इजेए आधेटीज ने अपने 34 शहरों के लिए और यह बोलीर लेशन 28 परसंट आबादी एंप की 48 अफ़ MP उनमे रहतीả है. MP के लाल जी टेडनन गवर्नर है राजय पाल और MP के चीफ मिनस्टर है कमलनाथ. टीक है। याद रखिएगा. नेक्स कोशन है अभी हाली मनुभाकर ने ISSF में कौन सा पदक जीता है अभी हाली में मनुभाकर मनुभाकर ने ISSF में कौन सा पदक जीता है तो मनुभाकर ने जीता है 10 मीटर एर राइफल में गोल्ड मेडल मनुभाकर ने अब ISSF क्या है इसी में दस पीटर एर राइफल में मनुभाकर ने जीता है क्या गोल्ड मैडल क्या जीता है गोल्ड मैडल ठीक है आप देखिए एक कॉशन लेते हैं आली में अभी थर्ड एम्पायर मशीने कहां स्थापित की जाएंगी थर्ड एम्पायर मशीन कौन सी थर्ड एम्पायर मशीन कहां स्थापित की जाएंगी तो ये की जाएंगी कॉलकता में कहां कॉलकता में ये थर्ड एम्पायर मशीन क्या है तो देखिए होता क्या है देंगू तपेदिक और स्वाइन फ्लू जैसी खतरनाग बीमारियों का पता लगाने के लिए ये स्थापित की जा रही है कॉल कता में क्या क्या थर्ड एंपायर मशीन अब ये क्यों की जा रही है तो ये जो है ये जो है ऐसा होता है कि कभी-कभी मेडिकल रिपोर्ट किसी व्यक्ति की और ब्लड रिपोर्ट मैच नहीं करती है किसी व्यक्ति की कभी-कभी मेडिकल रिपोर्ट और ब्लड रिपोर्ट सू होती है वो मैच नहीं करती है और इसी के चलते इसी के चलते क्या थार्ड एंपायर मशीन लगाई जा रहे हैं जिससे के उनको सॉट आउट किया जा सके ठीक है अब ये अब ये जो है आर्टी पीसी आर मशीन है कौन सी आर्टी पीसी आर मशीन ठीक है तो ट्रांस्क्रिप्शन पॉलिमराइज चेन रियक्शन इतना याद रखिए आप जैसे मैंने वहां बताया था ना पेटा कमें तो इतना याद क्योंकि इंसान फिर याद आई जब फॉल फॉल फॉर्म देखता है तो टिक करी देगा जैसे मैंने आपको अधिक्स ट्रीटमे इतना ट्रांस्क्रिप्शन पॉलिमराइज चेन रियक्शन अब खुद से लगा लेंगे पूरो का पूरा अतमे मैं आपको बस आर चोड़ा और बता दिया था यानि ती पी सी यार का बता दिया आर चोड़ा तो इस तरह से असान हो जाता है तो बहुत से याद करने में ले भी बता दूंगे ठीक है याद रखेगा आप स्कूशन लेते हाली में किस देश ने अभी अपनी यहां की मिसाइल शाहीं one का सफलता पूर्वक परिक्षन किया है तो यह है पाकिस्तान और इसने शाहीं one का सफलता पूर्वक परिक्षण किया है तो यह जो शाहीन वन मिसाइल है यह शाहीन वन बैलिस्टिक मिसाइल है क्या शाहीन वन बैलिस्टिक मिसाइल शाहीन वन बैलिस्टिक मिसाइल इसी को सफलता पूर्वक परिक्षण कर लिया है पाकिस्तान ने ठीक है इसका जो मार है वो 650 किलो म किलो मीटर्स है और ये surface to surface मिसाइल है कौन सी है surface to surface ठीक है और कौन सी के ना में शाहीन 1 बालेस्टिक मिसाइल किसने डेवलप किसने सपलता पूर्वाम परेक्षट किया है पाकिस्तान की कैपिटल इसलाम अबाद आरेफ Алवी कौन है प्रेसिडेंट है पाकिस्तान के कर्केटर इमरान खान जो है वो कौन है वो प्राइम मिनिस्टर जैसे हमारे नरिंदर जी नरिंदर मोदी जी है वैसी उसके है उस देश के पीए में इमरान खान और पाकिस्तान की करिंसी रूपिया है इसलिए मैंने ज्यादा नहीं बताती क्योंकि स्री लंका हुआ नेपाल हुआ पाकिस्तान हुआ ज्यादतर इन देशों की जो करिंसी है वो रुपिया होती है इसलिए सिर्फ बात यह ही है ठीक है अच्छा अब एक छोटा सा मुझे रिव्यू देना है आपको मैंने कहता है कि इंपॉर्टेंट डे और बताऊंगी पहले तो देखिए मैंने आपको किस नमबर को बताया वर्ल्ड टेलिविजन डे तो यह क्यों मनाया जाता है मैंने बताया था ब्लॉकर्स जितने भी हैं पत्रकार हैं लेखक हैं तो वह सब वर्ल्ड न्यूज और ग्लोबलाइजेशन में टीवी के प्रोचाहन को बढ़ान यानि टेलिविजन के प्रोचाहन को बढ़ाने के लिए यह मनाया जाता है अब दूसरा डे जो बताया था मैंने किस नमबर को एक और डे में तो वह कौन सा है वर्ल्ड फिलोसफी डे वर्ल्ड फिलोसफी डे जो है क्या है वर्ल फिलोसफी डे इसको कौन मनाता है इसको लगी हुई है, क्या, world philosophy day के साथ, एक condition लगी हुई है, ये convember के घर, तर्ड, Thursday को मना जाता है, क्या वाहरी नवंबर तो यूनेस को मनाता है कि जो हमारे नागरिक हैं वो अपने विचार विचारों को प्रदर्शित कर सकें अपने विचार देने की उनको विचारिक स्वतंतरता का वो प्रियोग कर सकें विचार विमर्श कर सकें इसलिए मनाया जाता है वर्ल्ड फ्लॉसफी डे यूनेस को मनाता है ठीक है अब मैंने आप उस सारे इंपोर्टेंट डेस बताए हैं आज नवंबर के आज तक आज नहीं बताऊंगी न आप कारे में मैंने बताया था तो विम्स्तेक का बताया था कि इस की जो है जो बैठा कोई है वो कहा हूं हो ये सब बताएं अब बेम्सटेक का जो है बार व्स्टेक का असल में है क्या क्या एक यह जो है 1997 तब 1997 जो चैर्मिंशिप किसके पास है स्रीलंका एक ALL डाका में और 1997 में में बना है ट्रा काम है ट्थर है यह लेकिन में सुपर्ण भूटान बंग्लादेश इंडिया नेपाल मैनमार स्री लंका थाइलन्ड औंकोण से यानि कि इस देशों का नाम फिर से सुदिजे सबसे पहले भूटान, बंगलादेश, इंडिया, नेपाल चार हो गए, मैनमार, स्री लंका, थाइलेंड, मैनमार, स्री लंका, थाइलेंड, मैनमार, स्री लंका, थाइलेंड, मैनमार, स्री लंका, थाइलेंड, ये तीन हो गए, इंडिया नेपाल दो पांच और भूटान और बंग्लादेश साथ तो ये है ठीक है अब देखे एक बात और सुनिये ध्याम से मैंने आपको बताया था कि पेटा तो पेटा की फुल फॉर्म बताई थी तो पेटा की पूरी सुन लीजे ताकि आपको एक बार नकात एक बार ब couples ये पीपल फॉर्म पीपल फॉर्म पीपल फॉर्म फोर एथिक्स ट्रीटमेंस आणिमल फॉर्म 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 पीपल फॉर्म पर एक्शाल फॉर्म फ्वर्म फॉर्म काम करती है बता का पका यूर्ठम अब हम कुमी Oz Чॉछ आपको ये का वी स специ multiplying based दमने को नहीं है केंद्री वस्त उद्योग मंत्री है प्रेजंट टाइम की इसमिद्य वस्त उद्योग मंत्री di देन्ट शिखतीज एशिया शुक्षण सम्मेलन फंध लेड़ने इस वर्च्षण सेफिस रेख समयलन की बैटन का आयोजन हुआ है शिकर समेलन ठीक है तो क्या साउथ एशिया डिफेंस कॉन्फरेंस का अभी आयोजन हुआ है नहीं दिली में जो केंद्रिय वस्त रुद्योग मंत्री प्रेजेंट टाइम की समेटी इरानी इनोंने संबोधित किया है उद्घाटन के साथ अब तो यह थर्ड एंपायर मशीने तब काम करेंगी इस तब वर्किंगे जब मेडिकल रिपोर्ट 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 मैच नहीं कर रहे हूंगी तब ही अपना तो यह मैंने अब बता है र्टी-PCR मशीन है उनको कहां स्तापित किया गया कौलकता में तो र्टी-PCR म का मतलब है इसका full form यानि है reverse transcription polymerized chain reaction क्या है reverse यहां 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 रिवर्स transcription RT हो गया reverse transcription polymerized chain reaction तो यह RT-PCR का हो गया ठीक है और जो वो था वो पताया था back to village program पंचायतों को सशक्त बनाने के लिए है बताया था ना जो सब बता दिया उसना मुझे लग रहा कोई fact मुझे जो review करवाना चाहिए सब तो most important most most important मैंने करेंटाय फिर आप लोगों के साथ डिसकस किया है प्लीज इसको ध्यान से सुनिये और watch complete करते करते इसको like जरूर की शेयर कीजिए और प्यारे प्यारे से कॉमेंट जरूर सेंड कीजिए आज के लिए इतना ही मेरे दोस्तों अपना ख्याल रखिए thanks for watching